हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? मैं रोहित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel G education world पर, और रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी इस चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच पाए। और आज का क्लास है परसेंटेज का Part-5, है ना। आज तीन टाइप के क्वेश्चन लिए गए हैं, आपके इजी क्वेश्चन भी लिए गए हैं, मॉडरेट क्वेश्चन भी लिए गए हैं और एक दो हाई क्वेश्चन भी लिए गए हैं। तो आज आपको सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। और अपने आप को जज कीजिएगा कि आप लोग कितना कर पा रहे हो। मेरा मानना है कि अगर मेरा चार पार्ट आप वीडियो देखे हैं परसेंटेज का तो आपको दिक्कत नहीं होगा। अगर नहीं देखे हैं तो पहले उस चार पार्ट को देख लीजिए, उसके बाद इसको देखिएगा तो आपको बहुत बेहतर से समझ में आएगा, ठीक है। और चीज़ों को अंत तक देखिए ताकि हर एक चीज़ को आप लोग अपने आप में जज कर सके कि है ना कैसा कैसा क्वेश्चन लिया गया, कैसे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप पढ़ पा रहे होंगे, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन मैं पढ़कर आपको लोग समझाता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि दो संख्याओं का योग 520 है, है ना। यदि बड़ी संख्या में 4% की कमी की जाए एवं छोटी संख्या में 12% की कमी वृद्धि की जाए तो सबसे छोटी संख्या क्या होगा, है ना, जबकि संख्याएं समान हैं। तो एक छोटी संख्या दिया हुआ, एक बड़ी संख्या दिया हुआ, ठीक है। क्वेश्चन आप लोग पढ़कर समझ पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए बनाते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो क्वेश्चन में दिया हुआ एक बड़ी संख्या दिया हुआ है, एक बिग नंबर दिया हुआ है, एक स्मॉल नंबर दिया हुआ है। ये दोनों का योग दिया हुआ है, जोड़ करके दिया हुआ, कितना दिया हुआ, 520 किया हुआ है। बड़ा संख्या और छोटा संख्या का योग कितना है, 520 है। उसके बाद क्वेश्चन कर रहा है कि यदि बड़ी संख्या में 4% की कमी की जाए तो बड़ी संख्या तो 100% होगा, है ना। 100% में अगर 4% की कमी कर देंगे तो कितना बच जाएगा, तो 96% बड़ा बन जाएगा ये। तो 96% क्या होगा, बड़ा संख्या हो गया ना, बिग संख्या हो गया, बड़ा संख्या हो गया 96%। उसके बाद क्वेश्चन है कि छोटी संख्या में 12% की वृद्धि कर देंगे, तो छोटी संख्या में 12% की वृद्धि कर देंगे तो छोटी संख्या भी 100% होगा, तब तो उसमें 12% की वृद्धि करेंगे तो वृद्धि करेंगे कितना हो जाएगा, तो 112 हो जाएगा। ये, ये कितना हो जाएगा, 112% हो जाएगा। ये छोटी संख्या है, स्मॉल है। और लास्ट में कह रहा है क्वेश्चन दोनों संख्या क्या है, समान है, तो दोनों संख्या समान का मतलब क्या हो गया, बराबर हो गया, ठीक है। अब चलिए यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये स्मॉल है इधर, बराबर की इधर है, इधर आएगा तो आपको क्या होगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो कह सकते हैं बिग बटा स्मॉल हो जाएगा, यहाँ पर बिग बटा स्मॉल हो गया। और बराबर में इधर कितना बच गया है, तो 112% बच गया है इधर 112%, और उसके बाद इधर 96% है ना, तो 96% ये देखिए गुन्ना में इधर जाएगा तो इधर आपका भागा में आ जाएगा 96%, है ना। तो ये प्रतिशत है, प्रतिशत कैंसिल कर दीजिए, है ना। 16 के पहाड़ पड़ी, सोलह सत्ते एक सौ बारह होता है, सोलह छः छियानवे होता है। तो बिग संख्या कितना आया, 7 आ गया।
और स्मॉल संख्या कितना आ गया, छः आ गया। स्मॉल संख्या कितना आ गया, छः आ गया। तो ध्यान दीजिए कि इसे किस तरह से हम लोग करते हैं। बिग संख्या कितना है, सात है, स्मॉल संख्या कितना है, छः है, है ना। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, सात बटा छः आ गया है, ठीक है, सात बटा छः। अब ध्यान दीजिएगा, बिग संख्या और स्मॉल संख्या का जोड़ कर दिया हुआ कितना, 520। तो ये बिग संख्या यही ना सात है, स्मॉल संख्या सात है, ये दोनों को ऐड कर देंगे तो सात और छः कितना हो गया, तो तेरह का रिजल्ट कह सकते हैं कि 520 आया है। तेरह का रिजल्ट 520 आया है, तो अगर इसको काट देंगे तेरह चौके बावन हो गया तो चालीस आ गया, है ना। तो एक का रिजल्ट कह सकते हैं कितना, चालीस आ गया। तो क्वेश्चन क्या पूछा है कि छोटी संख्या ज्ञात करें, तो छोटी संख्या कितना है, तो छः है। छोटी संख्या, छोटी संख्या स्मॉल संख्या कितना है, तो छः है। तो छः का रिजल्ट पूछ रहा है, तो छः का रिजल्ट कितना होगा, छः गुना चालीस कर देंगे, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस निकल कर आ जाएगा। तो चीज़ें आप लोगों को ये समझ में अच्छी तरह से आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, इसको मिटाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर टू आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पढ़िए उसको और जज कीजिएगा आप लोग से बनता है कि नहीं बनता है, ठीक है। Question number two, question number two क्या कहता है, पढ़ते हैं। एक मिश्र धातु में तांबा 89 प्रतिशत होता है, तांबा कितना होता है, नवासी प्रतिशत होता है। तो बताएं कि मिश्र धातु के नमूने में कितना तांबा मिलाया जाए कि 44 केजी नई धातु प्राप्त करने के लिए इसमें 90 परसेंट तांबा हो। तो आप लोग पढ़कर समझ पा रहे होंगे, मैं बनाकर फिर से एक बार समझा देता हूँ। क्या है, एक मिश्र धातु है जिसमें तांबा कितना है, 89 प्रतिशत है। एक मिश्र धातु है जिसमें तांबा, कॉपर है ना, कॉपर, कॉपर कितना है, 89 प्रतिशत है, है ना, मिश्र धातु है। कॉपर कितना है, 89 प्रतिशत है। तो अन्य कोई मेटल होगा ना, तो अन्य मेटल कितना होगा, मान लीजिए दोनों मिश्र धातु में कितने टोटल होंगे, तो 100 प्रतिशत होंगे। तो 100 प्रतिशत में कॉपर कितना 89 प्रतिशत है, तो अन्य मेटल कितना बच जाएगा, तो ग्यारह प्रतिशत कह सकते हैं हम लोग अन्य मेटल है, जो भी कोई मेटल है दूसरा वो ग्यारह प्रतिशत है। आगे क्वेश्चन कह रहा है अगर मिश्र धातु को चवालीस के जी बनाया जाए तो उसमें तांबा का प्रतिशत कितना हो जाता है, नाइन्टी प्रतिशत हो जाता है, है ना। अब इस मिश्र धातु को कितना बनाना है, चौवालीस के जी बनाना है, ठीक है। तो चौवालीस के जी बनाना है और इसमें तांबा बढ़कर कितना हो जा रहा है, नाइन्टी प्रतिशत। तांबा का दिया है नाइन्टी प्रतिशत और इसका नहीं दिया हुआ था, तो मिश्र धातु बनेगा तो सौ प्रतिशत बनेगा। तो जब ये नब्बे प्रतिशत है तो कह सकते हैं ये दस प्रतिशत होगा, ये टेन प्रतिशत होगा, ठीक है, टेन प्रतिशत होगा। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, हम लोग तो सिर्फ तांबा को चेंज कर रहे हैं, तो चेंज तो अन्य मेटल नहीं होना चाहिए, अन्य मेटल तो स्थिर होना चाहिए, समान होना चाहिए। तो इसको समान करते हैं हम लोग, है ना। समान दिया हुआ तो नहीं है, दिख रहा है कि ये ग्यारह प्रतिशत है, ये दस प्रतिशत है, तो इसको हम लोग चेंज नहीं करेंगे कि इसको हम लोग क्या करेंगे, समान करेंगे। समान करने के लिए क्या करते हैं, अब देखिए यहाँ एक जीरो से एक जीरो ही काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, है ना। तो हम लोग को समान करना है, तो समान करने के लिए इसको एक से गुना कर देंगे, इसको ग्यारह से गुना कर देंगे, तो ग्यारह एकम ग्यारह ये हो गया और ग्यारह एकम ग्यारह हो गया। अन्य मेटल क्या हो गया, समान हो गया। चेंज कर क्या कर रहा है, तो कॉपर चेंज कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, तो 89 प्रतिशत हो गया ये, और इधर कितना हो गया, ग्यारह प्रतिशत हो गया। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, जब ग्यारह से इसमें किए हैं तो ग्यारह से इसमें भी तो करेंगे, वन से इसमें किए तो वन से इसमें भी करेंगे, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एटी नाइन प्रतिशत ही लिख दिए। तो ग्यारह को है ना इससे अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह नवा निन्यानवे प्रतिशत कह सकते हैं हो जाएगा, है ना। तो इधर कितना बच जाएगा, ग्यारह प्रतिशत हो गया ये। अब ध्यान दीजिएगा, पहले का जो मिश्र धातु था है ना, कितना प्रतिशत था, तो हंड्रेड प्रतिशत हो जा रहा था। इसको ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एटी नाइन प्रतिशत और इलेवन प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत जोड़कर कितना हो जाएगा, तो सौ प्रतिशत हो जाएगा। अब निन्यानवे प्रतिशत को और ग्यारह प्रतिशत को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तो एक सौ दस प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। तो बढ़ कितना गया, कितना बढ़ गया, जो बढ़ गया तो अन्य मेटल होगा ना, है ना, अन्य मेटल होगा, तो ये दस प्रतिशत बढ़ गया। यहाँ ध्यान दीजिएगा कितना प्रतिशत बढ़ गया, जो पहले वाला मिश्र धातु था सौ प्रतिशत था, अब जो मिश्र धातु बन रहा है तो एक सौ दस प्रतिशत बन रहा है, जबकि क्वेश्चन में कह रहा है कि चौवालीस के जी ही बनना चाहिए मिश्र धातु। तो कह सकते हैं एक सौ दस प्रतिशत का मतलब, एक सौ दस प्रतिशत मतलब कितना, चौवालीस के जी कह सकते हैं, ठीक है, चौवालीस के जी कह सकते हैं। तो यही जो चेंज कर रहा है, तो क्वेश्चन पूछ रहा था कि कितना तांबा मिलाया जाए, तो यहाँ तांबा कितना बढ़ रहा है, तो रिजल्ट हमको निकालना है दस प्रतिशत का, दस प्रतिशत का निकाल लेंगे तो कितना तांबा मिला है तो ये पता चल जाएगा केजी में, केजी में निकालना है कि तांबा कितना लगेगा, ठीक है, कितना मिलाया गया है। तो एक सौ दस प्रतिशत का मतलब चौवालीस के जी है ना, तो दस प्रतिशत का मतलब कितना हो जाएगा, दस प्रतिशत, यही तांबा का निकालना है, दस प्रतिशत मतलब कितना हो जाएगा, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, तो चौवालीस के जी और ये एक सौ दस परसेंट नीचे आ जाएगा। अब दस प्रतिशत निकालना है, यहाँ दस से गुना कर देंगे तो प्रतिशत प्रतिशत कैंसिल हो गया, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह चौके चौवालीस कितना आ गया, तो चार के जी आपका क्या लगेगा, कॉपर लगेगा, तांबा मिलाया जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आप लोग को बेहतर से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलें, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है, क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि रामलाल ने तीन सौ पचहत्तर रुपये में कप का एक सेट खरीदा, है ना। क्या कह, क्या किया रामलाल ने, तो तीन सौ पचहत्तर रुपये में एक कप का सेट खरीदा, लेकिन फिर बाद में इसे तीन सौ पैंतालीस रुपये में पुराने शेयरों को साफ करने के लिए बेच दिया। तो बताएँ कि उसे कितना प्रतिशत का नुकसान हुआ, है ना। तो ये प्रॉफिट लॉस का है, ये प्रतिशत का भी हो सकता है क्योंकि इसमें प्रतिशत दिया हुआ है, ठीक है। तो क्या किया रामलाल ने, तीन सौ कितना दिया हुआ, तीन सौ पचहत्तर रुपये में कप का सेट खरीदा, तो तीन सौ पचहत्तर रुपये में कप का सेट खरीदा, तो सेट खरीदा तो खरीदना के क्या हो जाएगा, तो सी कह सकते हैं उसको कॉस्ट प्राइस, खरीदता है तो कॉस्ट प्राइस होता है, सीपी होता है। और बेच दिया कितना में, तीन सौ पैंतालीस में, बेच दिया 345 में, है ना, तो एसपी हो गया सेलिंग प्राइस, बेच दिया, है ना, खरीदा था 375 में जबकि बेच दिया 345 में, तो दिख रहा है साफ यहाँ पर, है, लॉस हो रहा है इसको। तो लॉस कितना का हो रहा है, तो 30 का लॉस हो रहा है, 30 का लॉस हो रहा है। तो 30 का लॉस कहाँ से हो रहा है, तो जहाँ से खरीदना होगा तो वहाँ से लॉस ना होगा। तो लॉस कहाँ पर कितना में खरीदा था, 375 में, तो 375 में खरीदा था, लॉस हुआ 30 का, है ना, तो पूरे में कितना का लॉस होगा, तो पूरा 100% होता है ना, तो पूरा 100% निकाल दीजिए आप, ठीक है, तो निकल जाएगा, 15 से काट दीजिए, 15 दूना 30, यहाँ 15 दूना 30 हो जाएगा, 15 पच्चीस पचहत्तर हो जाएगा, 25 चौका 100 हो जाएगा, 4 दूना 8% का क्या हुआ, उसको लॉस हुआ। तो ये क्वेश्चन बहुत इजी था, क्वेश्चन आसान था, मैंने बताया कि इजी क्वेश्चन भी है, आज मॉडरेट क्वेश्चन भी है और एक दो हाई लेवल के क्वेश्चन भी है। तो ये इजी क्वेश्चन में आपका आ गया, ठीक है, हर एक से आपको बन गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ चलते हैं। और क्वेश्चन नंबर 4 आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, इसको कह सकते हैं कि एक क्वेश्चन जो हार्ड लेवल का लिया गया था ये क्वेश्चन 1 है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है question number 4, question number 4 कह रहा है, मैं पढ़कर सुनाता हूँ कि यदि 30% पुरुष 25 वर्ष से अधिक पुराने हैं, क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा, है ना, यदि 30% पुरुष 25 वर्ष से अधिक पुराने हैं और 80% पुरुष 50 वर्ष से कम या उसके बराबर है, सभी पुरुषों में से 20% फुटबॉल खेलते हैं। यदि 50 साल से अधिक उम्र के पुरुषों में से 20% फुटबॉल खेलते हैं तो फुटबॉल खिलाड़ियों का प्रतिशत कितना होगा जो 50 साल से कम या बराबर है। तो इसमें ऐसा डाटा आपका दिया गया है जिसका कोई यूज नहीं है, कुछ कुछ डाटा ऐसा दिया हुआ है, तो क्वेश्चन आप लोग को इसी समझना चाहिए, है ना। एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन डालता है, कुछ फालतू फालतू की चीज़ें भी डाल कर दे देता है ताकि बच्चे इसी में फंसे रहें, है ना। तो इसमें एक स्टार्टिंग का जो लाइन है, यदि 30% पुरुष पच्चीस पच्चीस वर्ष से अधिक पुराने हैं, ये लाइन का जरूरत भी नहीं है इस क्वेश्चन को बनाने में। देखिए कैसे मैं करता हूँ, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है, है ना, सेकंड लाइन देखिएगा, सभी पुरुषों में से 20% फुटबॉल खेलते हैं, ये पहले हम लोग सभी पुरुष, तो सभी पुरुष कितने होंगे, 100% होंगे, सभी जो पुरुष होंगे 100% होंगे, तो 100 में से 20% फुटबॉल खेलते हैं, कितने प्रतिशत, 20%, तो 20% कह सकते हैं, 100 का कितना 20% कितना होगा, तो 20 होगा। ये 20 क्या होंगे, फुटबॉल खेलते हैं, क्या खेलते हैं, फुटबॉल। यहाँ तक समझ में आ गया आपको। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, उसके बाद क्वेश्चन कह रहा है और 80% फर्स्ट लाइन का ध्यान से देखिएगा, है ना, फर्स्ट लाइन का और से देखिएगा, और 80% पुरुष 50 वर्ष से कम या उसके बराबर है। 80% पुरुष, 80%, तो 80% कह सकते हैं, इसी का ना 80% होगा, तो 80% पुरुष जो है अस्सी प्रतिशत पुरुष पचास वर्ष या फिर उससे क्या है, पचास वर्ष या फिर उसके बराबर हो, पचास वर्ष से कम या उसके बराबर है, तो पचास वर्ष तो हो गया, उससे कम या उसके बराबर है अस्सी प्रतिशत। तो कह सकते हैं कि बीस का अस्सी प्रतिशत कितना होगा, तो बीस का अस्सी प्रतिशत होता है सोलह। बीस में जो सोलह है, ऐसा डाटा दिया गया है जो पचास वर्ष या उससे कम है, जो फुटबॉल खेलते हैं उनका डाटा दिया गया है। आगे क्वेश्चन क्या कहा गया है समझिएगा, यदि 50 साल से अधिक उम्र के पुरुषों में से 20 प्रतिशत फुटबॉल खेलते हैं, 50 साल से अधिक, ये डाटा कम का है, है ना। अब कह रहा है कि 50 साल से अधिक है ना, कितना है, बीस प्रतिशत। बीस प्रतिशत क्या करते हैं, पचास साल से क्या है, पचास वर्ष से अधिक हैं, पचास वर्ष से पचास वर्ष से अधिक हैं जो फुटबॉल खेलते हैं, कितना प्रतिशत, बीस प्रतिशत। तो बीस का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो बीस का बीस प्रतिशत कह सकते हैं चार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में क्वेश्चन कह रहा है, देखिए ध्यान से, आगे वाला क्वेश्चन को मैंने है ना, आगे, आगे वाला जो फर्स्ट लाइन है उसको मैंने है ना पढ़कर छोड़ दिया, क्यों बेकार डाटा दिया हुआ था। तो ऐसा आपको पहचानना है कि कौन सा डाटा सही है कौन सा डाटा सही नहीं है, ठीक है। तो लास्ट में क्वेश्चन अब क्या कह रहा है, मैंने सब कुछ सॉल्व कर दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि फुटबॉल खिलाड़ियों का प्रतिशत कितना होगा जो पचास साल से कम या बराबर है, है ना। पचास साल से कम या बराबर तो यही है, तो इसी का डाटा हमको निकालना है, है ना, कि प्रतिशत में कितना आया है ये, ठीक है। तो ध्यान दीजिए कितना है, तो सोलह का निकालना है, तो सोलह का कहाँ से निकालेंगे, तो सौ परसेंट तो ये दिया हुआ है ना, बीस ना, नंबर में कितना दिया हुआ, बीस दिया हुआ, तो बीस का बीस में से निकालेंगे और टोटल हंड्रेड परसेंट हमको निकालना है, हंड्रेड परसेंट लिख देंगे, हाँ, तो बीस पच्चीस कितना हो गया, सौ हो गया, और सोलह पच्चीस अस्सी, तो अस्सी प्रतिशत पुरुष ऐसे हैं जो पचास वर्ष या उससे कम है और फुटबॉल खेलते हैं। तो चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग ध्यान से इसको नोट करके रखिए क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं, question number five. Question number five, चीज़ों को, क्वेश्चन को पहले पढ़िए आप लोग, समझिए, अपने आप को जज कीजिए, आपसे नहीं बनता है तो नहीं बनता है तब आप है ना यहाँ पर देखिए और चीज़ों को नोट करके रखिए, ताकि बाद में आपको वीडियो खोलने की बार बार जरूरत ना पड़े, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि मिश्र धातु में पंद्रह प्रतिशत चांदी है, मिश्र धातु में पंद्रह प्रतिशत चांदी है, तो मिश्र धातु के किसी भार में यदि इक्यावन ग्राम चांदी है तो दूसरे धातु की मात्रा क्या होगी। ये भी कुछ इजी क्वेश्चन है, है ना, ध्यान समझिएगा। एक मिश्र धातु है, है ना, क्वेश्चन नंबर फाइव, एक मिश्र धातु है जिसमें सिल्वर है, चांद कितना है, चांदी दिया हुआ पंद्रह प्रतिशत, मतलब सिल्वर दिया हुआ कितना, सिल्वर दिया हुआ पंद्रह प्रतिशत, तो अन्य कोई मेटल होगा ना इसमें, तो अन्य कोई मेटल कितना होगा, टोटल तो हंड्रेड प्रतिशत होगा, जो भी मिश्र धातु होगा तो हंड्रेड प्रतिशत होगा, उसमें अगर सिल्वर पंद्रह प्रतिशत है तो जो बच जाएगा अन्य मेटल है ना, तो सौ प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत घटा दीजिए, कितना बच जाएगा, तो पचासी प्रतिशत कह सकते हैं कि अन्य मेटल है। अन्य मेटल कितना है, पचासी प्रतिशत है। पर हमको संख्या पूछ रहा है ना कि कितना है ना, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि दूसरे धातु की मात्रा क्या है ये बताना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, पचासी पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत का डाटा दिया हुआ है। यदि मिश्र धातु किसी भार में यदि इक्यावन ग्राम चांदी है, चांदी दिया हुआ है ग्राम में कितना, इक्यावन ग्राम, तो कह सकते हैं कि पंद्रह प्रतिशत का मतलब कितना होता है, इक्यावन ग्राम हो गया, ठीक है, इक्यावन ग्राम हो गया। तो हमको इसका निकालना है ना, तो ध्यान दीजिएगा, तो पाँच से इसको, इसको काट दीजिए, तीन से काट दिए, तीन पच्चीस पंद्रह हो गया, तीन से सत्रह तीन इक्यावन हो गया, तो पाँच प्रतिशत का कितना आ गया, सत्रह के सत्रह ग्राम आ गया। तो इसको पचासी हम लोग कैसे बना सकते हैं, हमको पचासी बनाना है, अन्य जो मेटल है उसका हमको केजी में उसमें उसका ग्राम में निकालना कितना ग्राम है ये, तो इसको सत्रह से अगर हम गुना कर दें तो सत्रह पच्चीस पचासी हो जाएगा, ये सत्रह पच्चीस पचासी यही तो निकालना है हमको। जब इसको सत्रह से किए तो इसको भी सत्रह से हम लोग गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू एटी नाइन, दो सौ नवासी ग्राम है ना अन्य मेटल है। तो चीज़ें आप लोग को अच्छी तरह से ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। Question number six, question number six, हाँ ये भी क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, मैं पढ़ता हूँ, ध्यान समझिएगा। क्वेश्चन है कि दो क्यूब्स कांस्य के कुल वजन है ना, दो क्यूब्स है, कांस्य का कुल वजन 60 केजी के बराबर है। पहले टुकड़े में 10 केजी शुद्ध जस्ता होता है और दूसरे टुकड़े में 8 केजी शुद्ध जस्ता होता है, तो कांस्य के पहले टुकड़े में जस्ता का प्रतिशत क्या होता है यदि टुकड़े, यदि दूसरे टुकड़े में पहले से 15% जस्ता ज़्यादा होता है। निकालना क्या है हमको, कांस्य के पहले टुकड़े में जस्ता का प्रतिशत क्या है पहले टुकड़े में। तो आप लोग पढ़ के समझिए, अपने आप को जज कीजिए, मैं यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की स्टार्टिंग क्या कहता है कि दो क्यूब्स है, है ना, दो क्यूब्स है, दो क्यूब्स है, ठीक है, दो क्यूब्स, दो क्यूब्स का दिया हुआ कुल वजन दिया हुआ साठ केजी, तो दो क्यूब्स का कुल वजन कह सकते हैं जोड़ करके दिया होगा साठ केजी, साठ केजी है ना, दोनों मिलाकर साठ केजी है। अगर मान लें इसको ये एक्स है तो ये इसको कह सकते हैं साठ माइनस एक्स है, कह सकते हैं, ये भी माइनस एक्स प्लस एक्स कट जाएगा तो बचेगा साठ के जी, है ना। अगर एक्स ए जो है एक्स है और दूसरा क्या है साठ माइनस एक्स है, तब तो दोनों मिला करके साठ के जी हुआ, है ना। उसके बाद आप क्वेश्चन आगे क्या कर रहा है समझिएगा ध्यान से, क्वेश्चन बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है ये।
आगे कह रहा है कि पहले टुकड़े में 10 केजी शुद्ध जस्ता होता है और दूसरे टुकड़े में 8 केजी शुद्ध जस्ता होता है। अब दोनों में जस्ता दिया हुआ है, जिंक दिया हुआ है, दोनों में जिंक है, है ना। फर्स्ट वाले फर्स्ट टुकड़े में कितना जिंक दिया हुआ है, दस के जी, दस के जी पहले टुकड़े में जस्ता दिया हुआ है और दूसरे टुकड़े में कितना है, तो आठ के जी जस्ता दिया हुआ है, आठ के जी जस्ता दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। और उसके बाद नीचे वाली लाइन पढ़िएगा, नीचे लाइन क्या कहता है कि यदि दूसरे टुकड़े में पहले से पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा होता है, दूसरे टुकड़े में पहले से पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा होता है, तो दूसरा कह सकते हैं ज़्यादा है पंद्रह, इससे इससे ज़्यादा है, तो इसको ध्यान दीजिए कैसे लिखेंगे। तो आठ के जी और इसका कितना है, नीचे लिख देंगे साठ माइनस एक्स हो गया, और माइनस कर देंगे फर्स्ट वाले को, दूसरे में से फर्स्ट को माइनस कर देंगे, इसी का तो अंतर दिया हुआ कितना पंद्रह प्रतिशत, माइनस कर दीजिए तो दस के जी हो गया, नीचे कितना हो जाएगा एक्स, और बराबर कह सकते हैं पंद्रह प्रतिशत, है ना, पंद्रह प्रतिशत। अगर यहाँ से प्रतिशत हम हटाएंगे तो नीचे कितना आएगा, नीचे आपका सौ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब यहाँ x का वैल्यू हमको निकालना है, x का वैल्यू निकालेंगे तब तो यहाँ पर x का वैल्यू पुट होगा, है ना, फिर यहाँ पर x का वैल्यू पुट करेंगे तो इसका वैल्यू निकल जाएगा, है ना। तो x का वैल्यू हमको निकालना है, तो x का वैल्यू ऐसा हम लोग अगर इसको x, अगर इसको सॉल्व करने लग जाएं हम लोग, है ना, सॉल्व करने लग जाएगा तो समय ज़्यादा लगेगा, है ना। तो सब हमको समय बहुत कम देना है, तो क्या करेंगे, इसको सोचेंगे कि x का वैल्यू क्या रखेंगे। अगर हम x का वैल्यू क्या रखेंगे, चालीस रखेंगे, तो क्या ये समीकरण सेटिस्फाइड करेगा, पंद्रह बट्टा सौ आ जाएगा। इसको काट देते हैं, देखिए ध्यान से, है ना, पाँच से काट दीजिए, पाँच तीन पंद्रह, पाँच से काट दीजिए बीस पच्चीस सौ हो गया। ये तीन बट्टा बीस आना चाहिए, चालीस रखने पर क्या तीन बटे बीस आएगा, ध्यान दीजिए कैसे करेंगे। तो ध्यान दीजिए ऊपर कितना है आठ है, नीचे कितना है साठ, यहाँ पर हो जाएगा माइनस चालीस कर देंगे, ठीक है, माइनस दस बटा कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा, है ना। देखते हैं तीन बटा बीस आता है कि नहीं आता है, तो यहाँ आठ बटा कितना हो जाएगा, साठ में से चालीस घटा देंगे तो बीस हो जाएगा, माइनस यहाँ दस बटा चालीस हो जाएगा, ठीक है। काट दीजिए दस से कम दस और दस चौका चालीस हो गया। और यहाँ पर चार से काट दीजिए, चार दूना आठ और चार पचे बीस, तो कितना आ गया दो बटा पाँच माइनस एक बटा चार, और इसको सॉल्व कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार दूनी आठ और माइनस पाँच एकम पाँच, और यहाँ बीस आ जाएगा। तो आठ में से पाँच गया तीन बटा बीस आ गया तीन बटा बीस। हाँ, तो एक्स बराबर चालीस हम रखेंगे तो तीन बटा बीस आता है। तो इस समीकरण को सेटिस्फाइड करने के लिए एक्स का वैल्यू कितना लिए, एक्स, एक्स बराबर चालीस लिए, ठीक है। आगे क्वेश्चन क्या कहता है, ये आगे क्वेश्चन क्या कहता है समझिएगा ध्यान से। आगे क्वेश्चन क्या निकालने के लिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कांस्य के पहले टुकड़े में जस्ता का प्रतिशत क्या है। कांस्य के पहले टुकड़े में, तो कांस्य का पहला टुकड़ा कौन सा है, कांस्य का पहला टुकड़ा यही तो है। कांस्य का पहला टुकड़ा में जस्ता का प्रतिशत क्या है, यही क्वेश्चन निकालने के लिए कह रहा है। तो कितना है पहला टुकड़ा, पहला टुकड़ा है दस के जी बट्टा एक्स कर देंगे तो एक्स का वैल्यू कितना है, तो एक्स का वैल्यू हम लोग कितना बैठा है, चालीस बैठा है। अब पूरे में कितना का होता है तो सौ प्रतिशत पूरा होता है, तो सौ प्रतिशत में कितना होगा जस्ता, यही बताना है, ठीक है। तो काट दीजिए, बीस दूनी चालीस होता है, बीस पच्चीस सौ हो जाएगा, ठीक है, दो पच्चीस दस हो जाएगा, तो कितना हो गया पच्चीस प्रतिशत, है ना। पहले पहले में कितना जिंक है तो 25 प्रतिशत है। क्वेश्चन यही कह रहा था। क्वेश्चन क्या कह रहा था कि कांस्य के पहले टुकड़े में जस्ता का प्रतिशत क्या है, तो जस्ता कितना है तो 25 प्रतिशत है, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोग को बहुत अच्छे तरह से समझा दिए हैं, आप लोग सबको समझ में आ गया, जो भी भाई बहन देख रहे हैं सबको हाँ ये क्वेश्चन क्लियर होगा ये, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। और इसको आप लोग साइड में कहीं लिख लीजिएगा, तो ये मैंने सॉल्व किया है एक्स का वैल्यू फोर्टी लाने के लिए, ठीक है। चलिए next question number, question number seven, question number seven. अब वीडियो आज का अगर बेहतर लग, लगा तो आप लोग एक लाइक ठोक कर जाइएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं सेवन। सेवन क्वेश्चन नंबर क्या कहता है समझिएगा ध्यान से कि यदि रवि के वेतन में, क्वेश्चन नंबर सेवन ध्यान से पढ़िएगा, कि यदि रवि के वेतन में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हुई और उसका बढ़ा हुआ वेतन चौदह हज़ार तीस है तो मूल वेतन ज्ञात कीजिए। इजी क्वेश्चन है, आप लोग भी बना पा रहे होंगे ये, है ना। ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले पार्ट में भी करा किया हुआ है, ठीक है, ध्यान समझिएगा। एक रवि का वेतन है, रवि के वेतन में पंद्रह प्रतिशत वृद्धि किया जाता है, तो पंद्रह प्रतिशत का वृद्धि होता है ना, पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होता है, तो पंद्रह प्रतिशत को हम लिख क्या सकते हैं, तो पंद्रह प्रतिशत को हटाते हैं नीचे सौ आता है। पहले उसका वेतन था सौ, ठीक है, अब बढ़कर हो गया कितना, पंद्रह बढ़ गया है, तो अब हो गया एक सौ पंद्रह। इसी एक सौ पंद्रह का डाटा दिया हुआ है कितना, चौदह हज़ार तीस दिया हुआ है ना, उसका बढ़ा हुआ वेतन कितना है चौदह हज़ार तीस, तो चौदह हज़ार कह सकते हैं, एक सौ पंद्रह का रिजल्ट होगा चौदह हज़ार तीस। काट दीजिए इसको, है ना, पाँच से काटिए तो पाँच दूना दस हो गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच इसको भी काटिए, पाँच दूना दस हो गया, है ना, तो पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा, जीरो पाँच छः तीस आ जाएगा, है ना। अब तेईस से तेईस का रिजल्ट कितना आ गया, तो अट्ठाईस जीरो छः आ गया, है ना। तो हमको सौ का रिजल्ट निकालना है ना, मूल का रिजल्ट निकालना है। क्वेश्चन क्या है कि मूल वेतन कितना था, मूल वेतन सौ प्रतिशत निकालना है हमको, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, तेईस से काट दीजिए तो तेईस से कम तेईस होगा, है ना, तेईस दूना छियालीस हो जाएगा, फिर तेईस दूना छियालीस हो जाएगा, तो एक का रिजल्ट कितना आ गया एक सौ बाईस, तो सौ का रिजल्ट कितना होगा, तो एक टू टू पर एक दो दो पर दो जीरो लगा देंगे तो निकल कर आ जाएगा कितना, तो बारह हज़ार दो सौ ये मूल वेतन इसका हो जाएगा। ये क्वेश्चन इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट भी आपका बेहतर क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान समझिएगा। हाँ, तो क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि हरी के पास पचास पपीता और तीस तरबूज खरीदने के लिए पर्याप्त पैसा है, वह अपने पैसा का केवल 90 परसेंट खर्च करने और 9 तरबूज खरीदने का फैसला करता है, तो कितना पपीता वह उस पैसे से खरीद सकता है जो वह खर्च करना चाहता है। तो आप लोग पढ़कर जज कीजिए अपने आप को, है ना। अब मैं यहाँ समझाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। क्या क्वेश्चन कर रहा है कि हरी के पास पचास पपीता है ना, पचास पपीता, पपीता को पी लिख दीजिए, ठीक है, और उसके बाद तीस तरबूज, तीस तरबूज वाटरमेलन को डब्ल्यू से लिख देते हैं, ठीक है, तीस तरबूज खरीदने का फैसला करता है, ठीक है। तो टोटल पैसा इसका लगा क्या कितना, तो टोटल पैसा निकालने के लिए हम लोग इसका, इसका क्या निकाल लेते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं। तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, तो 150। टोटल खर्च कितना है 150, ध्यान से समझिएगा, टोटल खर्च कितना है 150। अब क्या करता है, अब इसका यूनिट निकाल सकते हैं, एक है ना, एक पपीता खरीदने में कितना रुपया लगाया और एक वाटरमेलन खरीदने में कितना रुपया लगाएगा, यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं। अगर इसको इससे भाग लगाएंगे तो पता चल जाएगा कि एक पपीता खरीदने में कितना रुपया लगा। भाग लगाई कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर तीन आ जाएगा, और इसको भाग लगाएंगे कितना आ जाएगा, यहाँ पर पाँच आ जाएगा। तो तीन रुपया लगा एक पपीता खरीदने में और पाँच रुपया लगा एक वाटरमेलन खरीदने में। उसके बाद क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कह रहा है कि केवल 90 परसेंट खर्च करने और 9 तरबूज खरीदने का फैसला करता है, है ना, 9 तरबूज खरीदने का फैसला करता है, पर तरबूज है ना, एक तरबूज का कीमत कितना है, पाँच रुपया है, तो 9 तरबूज का कीमत कितना हो जाएगा, तो 945 कितना हो जाएगा, तो नौ पच्चीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस रुपया लग गया इसका, है, नौ तरबूज खरीदने में। नौ तरबूज खरीदने का फैसला करता है। अब उसके बाद क्वेश्चन क्या है, उससे पहले क्वेश्चन क्या कर रहा था कि पैसा का केवल 90 परसेंट खर्च करता हो, ये जो पैसा है तो हंड्रेड परसेंट का है, तो हंड्रेड परसेंट का जो पैसा है ये नाइन्टी परसेंट खर्च करता है, इसका नब्बे प्रतिशत खर्च करता है, तो इसका नब्बे प्रतिशत कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस रुपया हो जाएगा। एक सौ पैंतीस रुपया खर्च करता है। खर्च करना कितना चाहता है, एक सौ पैंतीस रुपया खर्च करना चाहता है, तो एक सौ पैंतीस रुपया खर्च करना चाहता है और ये वाटरमेलन खरीद लिया पैंतालीस रुपया में, तो वाटरमेलन को घटा दीजिए यहाँ से, पैंतालीस रुपये यहाँ से घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, नब्बे, नब्बे आ जाएगा। अब ये नब्बे जो रुपया आ गया, इस नब्बे रुपया में कितना पपीता वो खरीद सकता है जो उसके पास पैसा है, कितना पैसा उसके पास है, तो नब्बे रुपया है, तो नब्बे रुपये में कितना वो पपीता खरीद सकता है, एक पपीता का वैल्यू कितना है, तो तीन रुपया है, तो नब्बे रुपया में है ना तीन रुपये से भाग देंगे तो पता चल जाएगा है ना कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर कर देंगे तो कितना, तीस पपीता वो खरीद पाता है, जो उसके पास पैसा बचा हुआ था उससे तीस पपीता खरीद पाता हो। तो आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पत्र चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कहता है, question number nine. Question number nine कहता है, ध्यान समझिएगा क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि यदि किसी परीक्षा में सफल होने के लिए चौंतीस प्रतिशत अंक पाने की आवश्यकता है तो 40 से कितने अंकों की आवश्यकता होगी। क्वेश्चन ये बहुत इजी क्वेश्चन है, है ना। तो 40 से कितने अंकों की आवश्यकता होगी, 40 से, है ना, 40 से कितने अंकों की। क्वेश्चन नंबर नाइन, 40 से कितने अंकों की आवश्यकता होगी, जबकि दिया हुआ सफल होने के लिए कितना, चौंतीस प्रतिशत, चौंतीस प्रतिशत दिया हुआ, प्रतिशत यहाँ से हटाएंगे नीचे आएगा सौ, है ना, इसको काट दीजिए तो बीस दूनी चालीस, बीस पच्चीस सौ, है ना, इसको सॉल्व कर दीजिए, पाँच से काट दीजिए, पाँच छः तीस हो गया, है ना, पॉइंट आएगा, है ना, दो आ जाएगा पाँच चौके बीस हो जाएगा, ठीक है, यही ना आ जाएगा पाँच छः तीस और जीरो आ गया यहाँ पर चालीस हो जाएगा, तो पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा। तो ये आ गया आपका, इसको उसको गुना कर दीजिए, है ना, तो कितना दो अट्ठे सोलह का छः कैरी वन हो जाए, दो छः बारह तेरह, तेरह पॉइंट सिक्स आपका ये आ जाएगा। क्या क्वेश्चन क्या कर रहा था, हर क्वेश्चन कर रहा था चालीस से कितने अंकों के सकता होगा, तो तेरह पॉइंट सिक्स कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए ये भी आपको क्वेश्चन नंबर नाइन अच्छी तरह से समझ में आ गया, क्वेश्चन इजी क्वेश्चन था ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन ध्यान समझिएगा, क्वेश्चन नंबर टेन अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन आपका बेहतर क्वेश्चन है, समझिएगा ध्यान से इसको। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है कि यदि पंद्रह सौ साठ रुपये की एक धनराशि ए, बी और सी के बीच इस प्रकार बांटी जाती है कि ए को प्राप्त होने वाला भाग बी को प्राप्त होने वाले भाग का पचास प्रतिशत हो और बी को प्राप्त होने वाला भाग सी को प्राप्त होने वाले भाग का बीस प्रतिशत हो, तो बी को कितनी राशि प्राप्त होगी। क्वेश्चन ये डिस्ट्रीब्यूशन वाला है, बांटने वाला है, है ना, ध्यान समझिएगा इसको, मैं बनाता हूँ question number ten. Question number ten कौन कौन है, ए है, बी है और सी है, यही तीनों है, ठीक है। ऐसा जब भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन वाला क्वेश्चन आए तो जो लास्ट वाला जो डाटा दिया हुआ रहता है उस पर चलते हैं हम लोग, सी पर, सी से रिलेटेड जो डाटा होगा उस पर चलते हैं हम लोग, ठीक है। आगे आपको मिलेगा सी डी ई, आपको बहुत क्वेश्चन आपको बुक में मिलेंगे, है ना। तो ऐसे डाटा में हम लोग क्या करेंगे, पीछे से लेकर चलते हैं, ठीक है। का ध्यान से समझिएगा, लास्ट वाला क्या डाटा पर दिया हुआ है, दिया हुआ है बी को प्राप्त होने वाला भाग सी को प्राप्त होने वाले भाग का बीस प्रतिशत है, तो सी को मान लेते हैं हंड्रेड प्रतिशत, सी को हंड्रेड प्रतिशत मान लेते हैं, तो सी को प्राप्त होने वाला है ना, बी को कितना होता है, तो सी का बीस प्रतिशत प्राप्त होता है, तो सौ का बीस प्रतिशत कितना होगा, तो सौ का बीस प्रतिशत तो बीस ही होता है, क्या होता है, बीस होता है, सौ का बीस प्रतिशत कितना होगा, तो बीस होगा, ठीक है, बीस आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन कह रहा है, अब ए पर आते हैं, ठीक है, ए को प्राप्त होने वाला भाग बी को प्राप्त होने वाले भाग का पचास प्रतिशत है, है ना, तो इसका पचास प्रतिशत, बी का पचास प्रतिशत है, आप सी के बारे में नहीं कह रहा, बी का पचास प्रतिशत है, तो बी का पचास प्रतिशत बीस है ना, तो बीस का आधा कितना होगा, दस कह सकते हैं हम लोग, है ना, तो काट दीजिए प्रतिशत प्रतिशत सब में कैंसिल कर दीजिए, एक जीरो एक जीरो सब में कैंसिल कर दीजिए, ठीक है, तो कितना आ गया यहाँ पर, दस दो बारह एक तेरह आ गया। अब इस तेरह का डाटा ही दिया हुआ है क्वेश्चन स्टार्टिंग में, पंद्रह सौ साठ रुपये की एक धनराशि है ना, टोटल धनराशि कितना है, पंद्रह सौ साठ है, पंद्रह सौ साठ है, तो एक का रिजल्ट कितना आ जाएगा, तो एक का रिजल्ट आ जाएगा तेरह एकम तेरह कर देंगे, है ना, तो दो आ जाएगा, तेरह दूने छब्बीस हो जाएगा, एक जीरो आ जाएगा, तो एक का रिजल्ट कितना आ जाएगा, एक सौ बीस। तो क्वेश्चन क्या निकालने के लिए कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है तो बी को कितनी राशि प्राप्त होगी, बी को कितना राशि प्राप्त होगा, तो बी कितना है, तो बी दिख रहा है कि दो है, तो दो का कितना हो जाएगा, दो का तो दो से गुना कर दीजिए एक सौ बीस में, तो कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस निकल कर आ गया, दो सौ चालीस बी को प्राप्त होगा। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को कंप्लीट होंगे, है ना। और आज का क्लास है ना यहीं तक होता है।
और आपका परसेंटेज का, है ना, टोटल टाइप का मैंने क्वेश्चन करवा दिया, हर एक टाइप का मैंने क्वेश्चन आपको करवा के दे दिया, है ना। तो आपको क्या करना है कि हर एक टाइप को आप नोट बनाएं, है ना। नोट बनाने के बाद जो भी उसके बाद आपके पास बुक है उस बुक से आप क्वेश्चन देखिए, हर एक क्वेश्चन आपको बनेगा, ठीक है, हर एक क्वेश्चन आपका बनेगा। बहुत क्वेश्चन मैंने इसमें करवा दिया। और कल जो चैप्टर होगा एक नया चैप्टर होगा आपके लिए, है ना, एक नया चैप्टर और बेसिक से मैं आप लोग को बताऊंगा, है ना। अगर चैनल पर जुड़े नहीं हो जुड़ जाइए आप लोग, बेहतर से बेहतर आपको क्लास मिलने वाला है, ठीक है। तो आज के लिए इसको यहीं करते हैं, thank you.